नमस्कार दोस्तों, Hamara Bharat यूट्यूब चैनल पर Rajpal Chhoker आपका स्वागत करता है। चिंतन मनन और भजन कैसे करें? भजो। मानव जीवन सर्वश्रेष्ठ है, इसे ईश्वर का वरदान समझकर सत्कर्म करते हुए जीना ही मानव जीवन का लक्ष्य है। इस संसार में केवल मनुष्य ही ऐसा प्राणी है जिसे ईश्वर ने बुद्धि विवेक देकर इस धरती पर भेजा है। ऐसा जीवन पाकर भी यदि मनुष्य का आध्यात्मिक उत्थान नहीं हुआ तो सारा जीवन व्यर्थ हो जाता है। आध्यात्मिक उन्नति का अर्थ है ईश्वर को जानना, उसे पहचानना तथा उसके प्रति आस्थावान होना। यह मानव जीवन भोग के लिए नहीं मिला है। हमें यह सोचना चाहिए कि क्या जन्म और मृत्यु से इस चक्कर में फंसकर यह बहुमूल्य जीवन व्यर्थ गंवा दे या इसे प्रभु की भक्ति में लगाकर परमानंद को प्राप्त हो जाएं। ईश्वर की कृपा पाकर ही कोई संसार बंधन से मुक्त हो सकता है। इसके लिए चिंतन, मनन और भजन तीनों आवश्यक हैं। इस सृष्टि का रचयिता कैसा है, इतनी व्यापक व्यवस्था का संचालन करने वाला कितना श्रेष्ठ है, आदि विषयों पर हमें चिंतन करना चाहिए। इस बीच जो अनुभूति होती है उस पर गहन रूप से मनन करना चाहिए। यह सृष्टि कब से है, कब तक रहेगी, जीवन यात्रा का लक्ष्य क्या है, ईश्वर ने मनुष्य को सभी चीज़ों से श्रेष्ठ क्यों बनाया, आदि विषयों पर मनन करना चाहिए। विज्ञान भी अंत में कह देता है कि कोई सर्वोच्च सत्ता है, उसे चाहे जिस नाम से पुकारे, उस ईश्वरीय सत्ता का ज्ञान चिंतन और मनन से होता है। चिंतन और मनन के बाद उस सत्ता के प्रति अगाध आस्था उत्पन्न करने के लिए भजन आवश्यक है। भजन के बार बार भजने से ईश्वर के प्रति आस्था प्रबल हो जाती है। चिंतन, मनन और भजन तीनों में जब तक सामंजस्य स्थापित नहीं होगा तब तक व्यक्ति की आध्यात्मिक उन्नति नहीं होगी। तब तक न तो ईश्वर का साक्षात्कार होगा और न परमानंद की प्राप्ति। अतः हर मानव के लिए यह आवश्यक है कि जीवन की इस आपाधापी में भी कुछ समय निकाल कर उस सर्वोच्च सत्ता के प्रति चिंतन, मनन और भजन के पथ का अनुगमन करना चाहिए। क्या हम श्रेष्ठ मानव शरीर पाकर भोगों में लिप्त रहकर अपना सारा सारा जीवन यूं ही व्यर्थ गंवा देंगे? जीवन और मृत्यु का जाल चारों तरफ फैला है। इस जाल से बचने का एक ही उपाय है, ईश्वर की शरण में जाना। मनुष्य की काया और मानसिक इकाई में अद्भुत अक्षमताओं से एक से एक भंडार भरे पड़े हैं। उनका सुव्यवस्थित सदुपयोग करके साधारण व्यक्ति भी असाधारण ख्याति अर्जित कर सकता है। पर दुर्भाग्य और मनुष्य पर दुर्भाग्य कि मनुष्य बाहर की वस्तुओं का मूल्य और उपयोग तो जानता है, लेकिन अपनी आंतरिक ताकत से ही वह अनजान रहता है। यह सच है कि अभीष्ट प्रगति के लिए साधन, परिस्थिति और सहयोग की भी जरूरत होती है, लेकिन सच भी है कि इन्हें वही जुटा पाते हैं जो अपने व्यक्तित्व को व्यवस्थित बनाने और अपनी अक्षमताओं को परिष्कृत करने का साहस रखते हैं।
इतनी बात बने बिना सभी अनुकूलताएँ निरर्थक चली जाती हैं। कई बार तो सुविधा साधनों का दुरुपयोग ही होना होता रहता है, जिससे उत्थान के बजाय पतन होता है। जितना ध्यान धन उपार्जन और वैभव प्रदर्शन पर दिया जाता है, अगर उतना ही आत्मचिंतन, आत्म सुधार और आत्म परिष्कार की प्रक्रिया पर दिया जाए तो आत्मविश्वास की मात्रा कई गुना बढ़ जाती है। आत्मज्ञान की सामान्य भूमिका में जागृत होने वाले सामान्य मनुष्य आत्मविश्वासी, स्वावलंबी और स्वाभिमानी पाए जाते हैं। अहंकारी होना एक बात है और आत्मविश्वासी होना दूसरी बात है। आत्मविश्वासी में उसका आत्मबोध सिखाता है कि ईश्वर की तरह ही मनुष्य को भी शालीनता, सज्जनता, सहिष्णुता जैसे सत्प्रवृत्तियों का उत्तराधिकारी होना चाहिए। अहंकारी केवल उन्हीं कार्यों में रस लेता है जो सस्ती वाहवाही दिला सके। आत्मविश्वासी आत्म गौरव को ध्यान में रखकर उन आदर्शवादी प्रयत्नों को अपनाता है जिनसे आत्मा, परमात्मा और विश्वात्मा की संतोष मिल सके। इसी अंतर को देखते हुए अहंकारी ही निंदा और आत्मविश्वासी की प्रशंसा होती है। उच्च स्तरीय आत्मबोध में मनुष्य अपने आप को ईश्वर का तेजस्वी अंश, विश्वात्मा का एक घटक समझता है और लोक मंगल का प्रयोजन पूरा करने वाले कार्यों में ही हाथ डालता है। इस तथ्य को समझाते हुए वह अपने में ही सभी विशेषताएँ पैदा करने में संलग्न होता है, जिसके कारण सफलता खींचती चली आती है। अतः अपने जीवन लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आत्मविश्वास पूर्वक निरंतर आगे बढ़ता, आगे बढ़ाते रहना चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। Hamara Bharat यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना न भूले और ज़्यादा से ज़्यादा सुझाव दे। आप का हमारा प्रति बहुत बहुत स्नेह बना रहे और यह प्रक्रिया जीवन भर।